शिडूल का शिडूल ट्राइब का आरक्षण होना भी चाहिए वो भी कहते हैं वो ठीक है लेकिन OBC में तो वैसे लोग नहीं है यहां तो बहुत ज़्यादा इनमें तो बहुत सारे अर्द समंति जिनको वामपंथी विचारधारा में कहा जाता है वो लोग हैं उनको क्या जर कारणा है इसको लेकर के ही इस देश में जो बात अब है दुवेजी में सरकारों के उपर टिपड़ी में कही मैं उसे समाज के बहुत दिक तपके और इन सब से भी जोड़ देता हूं कि खास तरह का आलस है और आलस ही नहीं एक पूर्वाग्र है कि इसको लेकर के कोई स्पष्ट समझ नहीं विक्सित के गई लगातार इस पर एक गहरा प्रशनिचन में रहा देश के बुद्धिजीवी तपके में जो लोग सत्था में बैठे थे वो कि जाती जंगना ना कराने की पीछे तर्प तो यह दिया गया ना कि 151 से में नया भारत बनाएंगे तो असर OBC रक्षर पर बिल्कुल साफ तोर पर दिखता है जो अंटचेबिल्टी वाला सवाल है अस प्रश्यता का सवाल है वह केवल दलत जातियों के साथ है आदिवासी जातियों के साथ तो वह सवाल भी नहीं जुड़ा हुआ है वहां तो अलत सामाजिक सांस्कृतिक उनकी स्थती है उसको ले करके विमर्श्रा तो पिछड़े वर्थ के साथ जो अनुच्छेद 154 अनुच्छेद 164 यानि सविदान का पहला संशोधन जो पिरियार के दबाव में बक्षर भारत के सामाजिक अंदुरलों के दबाव में जूड़ा जो अनुच्छेद 340 में विवस सामाजिक और सेक्षडिक रूप से पिछड़ी जाती है यानि वो जो शेडूल बनी थी अर्षप्रिश जात्यों के लिए इसे शेडूल काश्ट कहा या शेडूल ट्राइब कहा उनमें वह एक सूची तो बन गई लेकिन इसके बाद भी समाज का एक ऐसा तपका है जो अर् अथ्यात्मक्रूप से जोड़ दू तो विए बात उसफर्ष्ट हो जाएगी 340 के मुताबिक पिछड़ा वर्ग आयोग गठित करने का प्रावधान संसत में किया है लक्टर अंबेटकर के सामने भी ये सवाल था जब लगातार बैकवर्ट क्लासिज लीग ये मांग कर रह समविधान सबाग के बैसों में भी जब यह बात आई तो डॉक्र अंबेटकर ने कहा कि इनकी जातियां इनकी संख्या ये सब आकने नहीं है इसलिए हम एक प्रावधान कर रहे हैं कि आयोग बनेगा जो उनकी तफसील से जाच करेगा तो पहला आयोग बना काका कालेलकर कर कमिशन ने जो जो रिकमेंडेशन दी न उसके अध्यक्ष में जो अपनी राय जाहिर की वह अपनी रिकमेंडेशन के खिलाब थी जिसके चलते उन्होंने कहा कि यह उनक तेइस सो निल्यान बेजातियां है जो सामाजी को सेक्ष्ट इस से पिछड़ी है लेकिन सरकार ने उ सरकार ने कहा कि हमारे पास तो आकड़े नहीं है और यह आकड़े जाति क्या धार पर नहीं आर्तिका धार पर होने चाहिए तो पहला कमिशन इसलिए फेल हुआ और मंधल कमिशन आज बेज़ी मंदल की जैनती भी है, मंदल कमीशन की पूरी अनुशनशाओं में देखेंगे कि जो इंद्रा साहनी मामले में जब इस पूरे अनुशनशाओं को न्यायाले के सामने प्रशनांकित किया गया, तो उसमें जब मंदल कमीशन की जो सिफारिशे की उसके पहले जो क्वेशनायर फ्रेम हुआ था कि आप कैसे पहचानेंगे पिछड़े पन को, वह इतना तार्किक था कि उसमें साफ तोर पर आगया कि जाती के अधार पर ही पिछड़े पन को माना जाएगा, इंद्रा सानी मामला इसके लिए साफ एक नजीर बन था, इसलिए तो आरक्षण दिया गया तो यह क्रीमी लेयर उसी मामले के बाद आया था कि उन्होंने आरक्षण तो लागू कर दिया कि जाती के आधार पर 743 जातियों को पिछड़े वर्ग में शामिल किया जाएगा, और उसके बाद क्रीमी लेयर आया कि यह जो सामाजिक स्थती है वह अइस्प्रिश्य होने की नहीं है पिछड़े बर के साथ क्रिशी, पशुपालन, हस्त शिल्पुद्योग, जो पेशा इनका है वो अइस्प्रिश्य का पेशा नहीं था इसलिए वो वंचना नहीं जेले हैं, जो दलित प्यक्ति जेला हुआ है तो इसलिए उनको उनके आबादी के आधिया अनुपात में दिया गया यह आखरी बात यह यह कि यह तरक ही कन्विंस नहीं हो पाए इसलिए लगातार OBC आरक्षण परहमला आर्थिक चश्मे से ही किया जाता है तो एक क्रीमी लेर का मसलब ही है और EWS आरक्षण आने के बाद आप इसको दोनों को एक साथ देखिए आठ लाग की सीमा इस समय OBC की है और आठ लाग की सीमा EWS की है तो इसी तर्क को इसलिए आगे बढ़ाया जा रहा है कि हम जाती केंद्रित जो बहस है उसको अर्थ केंद्रित बना दे और आरक्षण को गरीबी उन्मूनन का कारिकम बना दे जो कि यह कहीं से सत्त हिंदी का एप डाउलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर